मुझे मल्टिलेल मार्कटिंग में लगवग 20 साल का वक्त हो गया है एक ही कंपनी में मैंने अपना कीरेड बनाया एक ही कंपनी में अपना काम चालू किया और लगातार 20 साल तक वर्क किया मेल्टि लिफल मार्केटिंग के कई लोग मेरे से मिलते हैं और अलगत रखे प्लान के बारे में डिसकस करते हैं सब्सक्राइब में दोस्त अगर मैं बताओ आपको तो मुझे किसी भी प्लान का बहुत ज़्यादा नोलेज नहीं है कई लोग मुझे बोलते हैं कि यह binary plan है यह refinery plan है मुझे कुछ समझ में नहीं आता है मुझे एक ही plan आता है जिसको मैंने किया और 20 साल के अपने अनुभव को मैं आपके बीच में साजा करने आया हूँ मैंने बहुत ज़्यादा किताबे तो नहीं पड़ी लेकिन मैं बहुत सारे लोगों से मिला हूँ इन 20 सालों में एक करोड लोगों की मेरी डाउन लाइन है इतने हिंदुस्तान के कोने कोने में गूमने के बाद सारे स्टेटों में गूमने के बाद इतनी डाउन लाइन और इतनी डूपलेकिशन करने के बाद आज हजारों की तादाद में लाखों कमाने वाले मेरी टीम में हैं तो मैं ये वीडियो आपके पर्टिकुलर किसी एक कंपनी के लिए लेकर नहीं आया हूँ हम यहाँ पर और और मल्टिलर्ल मार्केटिंग की बात करेंगे मैं जिस कंपनी को करता हूँ अगर मैं क्यों उसी को अच्छा कहूँ तो यह अपने आप में गलत बात है लेकिन मुझे अच्छा कहना चाहिए मल्टिलर्ल मार्केटिंग में जो भी लीडर है वो सब लोग अपनी कंपनी को सबसे अच्छा कहेंगे लेकिन मैं कुछ कॉमन बातें आपके साथ साजा करना चाहता हूँ इस बिजनिस का सबसे बड़ा जो स्टेप है जिससे इस बिजनिस की डुप्लिक्शन चालू होती है इस बिजनिस की सुरुवात होती है किसी भी आदमी के दुआरा वो है स्टीपी शोधे प्लान में किन-किन कंटेंड का होना जरूरी है उसके बारे मैं डिसक्रस करूंगा उस से पहले मैं आपको बता दूँ एक कावत है फर्स्ट इंप्रेशन इस दे लास्ट इंप्रेशन तो प्लान में आपके पोस्चर का आपके ग्रूमिंग का बहुत बड़ा महत होता है 90% लोग आपकी प्रसनलिटी को चार चीजों से समझ जाते हैं पहला आपका हुलिया हुलिया का मतलब आपके चेहरे और आपकी सुन्दर्ता से नहीं है और आपको ब्यूटी पोलर में जाने की सला नहीं जे रहा हुलिया का मतलब आपके चेहरे पर हलकी सी मुस्कराड खुसी और किसी उपलब्दी पर पहुँचनी की जो आशाएं होती है जब आपके चेहरे पर जलकती है तो वो आपके हुलिया में रोल अदा करती है आप ट्रेन में जब किसी से पूछते हैं कि अगला स्टेशन कब आएगा तब भी सबसे पहले आप यह देखते हैं कि सामने वाला रिलेक्स है उसी से पूछते हैं जिसका सिर्दद कर रहा हुँ उससे नहीं पूछते जिसने अभी भी फोन पर जगडा किया उससे नहीं पूछते आप उस व्यक्ति से पूछना पसंद करते हैं जो मुस्कराता रहता है तो सबसे पहले द्यान देने लिए बात है कि जब किसी को प्लान देने जाएं तो आपका हुलिया एकदम सही हो जब आप पूरे confident हो जब आप पूरे तरह positive हो तभी आप किसी को प्लान बता है दूसरा हुलिया के बाद आता है आपका dress code impression की दूसरी चीज है dress code दुनिया में जब भी कोई film बनती है बड़े से बड़े कलाकार को जब भीकारी का रोल अजा करना होता है तो सबसे पहले डिरेक्टर जो होता है सकल को बीगाड़ता है बिकारी जैसी बनाता है और उसके बाद उसके कपड़े भी कारी जैसे करता है तब जाकर वो भीकारी लगता है इसका मतलब है आपका dress code से ये पता चल जाता है कि आप किस level के आदमी है तो आपने साइड रेस कोट पेना हूँ सिंपल सा ध्यान रखें मेरा अनुभव यह कहता है कि वाइट कलर की शर्ट डार कलर की पैंट अगर सर्दी है तो सूट और टाई लगी वी तीसरा जो इंप्रेशन की जो सबसे बड़ी चीज होती है वो होती है आपके सब्दों का चैन देखेंगे पढ़ेंगे तो आपको पता जलेगा कि आपके सुरुवाती दो-चार सब्द ही यह डिसाइड कर देते हैं कि सामने वाला आपको सीरियस ले या न ले एक आदमी किसी रेस्टरान पे जाकर अगर किसी बेरे को ऐसे करके आवाज करता है तो यह पता जलाता है कि आदमी कपड़े ही अच्छे पेने हैं इसका ग्रूमी ही अच्छा है बागी इसके अंदर तवीज नहीं है तो आप सब्दों का चैन कैसे करें इसके उपर भी आपका इंप्रेशन डिपेंड करता है और चोथी सबसे महत्पुन बात है जो आपकी प्रस्टनल्टी में चारचान लगाती है वो है आपकी बोडी लेंग्वेज आप किस तरह से बैठे हैं हलाकि यह चारों सब ल्डीपी के टोपिक हैं लिडर्शिप ड़लोप्मेंट प्रोगाम के टोपिक है इन चारों पर अलग-अलग पूरे के पूरे एक एक दिन के फंक्शन हो सकते हैं कभी हम मिलेंगे किसी ट्रेणिंग में तो इन सब्जक्टों पर हम बात करेंगे या व तो ड़लोप यूर प्रस्टनलिटी तो पहली बात है जब आप किसी को प्लान बताने जाएं तो सबसे पहला काम है फर्स्ट इंप्रेशन यानि ग्रोमिंग आपको सही करनी है प्रस्टनलिटी को सही करनी है और दूसरा जो काम है आपकी तैयारी पीशे कि आपकी तैयारी क्या है 90% लोग कहीं पर भी चालोँ हो जाता है प्लैन बताना और उनके पास किसी तरे का टूल्स नहीं होता और वो प्लान बताना चालोँ कर देते हैं कई बाड़ तो हम प्लान बताते हैं अब सामने वाले से पैन मांगते हैं, कि सर आपका पैन दो तो मैं आपको समझा देता हूँ ये अपने आप में एक wrong impression की बात है आपके पास पैन हो, आपके पास डाइरी हो आपके पास आपकी कंपनी का केटलोग हो आपके पास अपनी कंपनी के केटलोग के साथ marketing plan की book हो और उसके साथ आपके पास कुछ product हो और well up to date आपके हाथ में एक bank हो और इन bank में सारे tools हो tools के साथ product हो और तब जाकर आप complete रूप से इस business को करने लाइक बनते हैं 90% लोग क्या सोचते हैं कि प्लान है कभी भी बता देंगे दोस्तों याद रखना दो चीजें जीवन में दुस्मन और ग्रहक कभी भी आपको नोग करके नहीं आएगा इसलिए आपको हमेशा तयार रहना जैसे सेना के लोग हमेशा तयार रहते हैं वैसे direct selling के जो businessmen हैं distributor हैं वो हमेशा तयार रहते हैं किसी भी समय आपको ये plan बताना पड़ सकता है और कहीं पर भी आप ये plan बता सकते हैं तो ये तयारी करने के बाद कैसे आप plan बताएं plan के चार भागों में विभक्त करूँगा मैं पहला है plan की starting यानि start-up plan का किस तरह से हो दूसरे भाग में हम बात करेंगे कि उसे इस बात के लिए कैसे आप motivate करेंगे कि वो direct selling करें क्यों महत्पुन हैं क्यों उसे करना चाहिए दूसरे भाग में ये path लेंगे ये दोनों भागों में हमेशा वक्त के अनुसार बदलाव किये जा सकते हैं लेकिन तीसरा भाग है वो है आपका marketing plan ये duplicable चीज है यहाँ पर हमेशा जब आप calculation बताएं तो एक ही format में बताएं अगर आप 4 legs से बता रहे हैं अगर आप 3 legs से बता रहे हैं company को left side में लिक रहे हैं और consumer को right side में लिक रहे हैं तो आप हमेशा वेसा ही करें क्योंकि जो लोग आपका plan देख रहे हैं वो सकता वो बार-बार plan देखें और उन्हें वो चीज याद हो जाए क्योंकि अगर आपने हर बार अलग लग तरकी calculation ली तो आपको बार-बार calculator को हाथ में लेना पड़ेगा और वो आपका समय खराब करेगा इसलिए आप एक की तरह का plan जब भी आप calculation शो करें तो एक तरगी करें यह duplicable होती है और चोते भाग में हम बात करेंगे कि हम जिस MLM की बात कर रहे हैं उसी को क्यों करें क्योंकि शुरू की तीन भातों में हमने हमारी company का जिक्र नहीं किया हमने multi-level marketing का जिक्र किया एक plan का जिक्र किया लेकिन उस plan में सबसे महत्मुन बात चोते नंबर पे आती है उस समय जब आप ये बताते हैं कि मैं जिस company का plan लेकर आया हूँ उसे ही आपको क्यों करनी चाहिए multi-level marketing में जब वो positive हो जाता है दूइधा में हो उसके दिमाग में कोई बात गुम रही हो और उस समय आप जब directly hint and plan चालू कर देंगे तो सामने वाला आपसे contact जुड़ेगा नहीं और वो दूसरी दिसा में हो सकता सोचे इसलिए सबसे पहले ज़्यादा जरूरी है कि आप उससे familiar हो जाएंगे उसका हालचाल पूछे उसका परीचे लीजिए अपना परीचे दीजिए और जब वो आपसे एकदम familiar ही तरह behavior करना चालू करें तो उसके बाद आप उसके introduction से जानिए कि उसकी जरूरत क्या है हर आदमी जो business करता है उसके अलग-अलग नजरिया होता करने का अलग-अलग सोचने का नजरिया होता है कुछ लोग इस business में पैसे के लिए इस business को करते हैं और मैं आपको बता दूँ मेरा यह अनुभव है चाहिए लोग कितनी भी बड़ी-बड़ी बाते करें कि मुझे पैसा नहीं चाहिए मुझे यह नहीं चाहिए लेकिन दुनिया में सबसे ज़्यादा कोई चीज हमें attract करती है तो वो पैसा है इस बात को आपको समयना चाहिए चाहिए मुखे सम्मानी के पास भी खुब सरा पैसा है लेकिन जब उसे कोई नया प्रोजेक्ट बताया जाता है तो प्रोफिट वाला प्रोजेक्ट बताया जाता है तो ही वो करता है इसका मतलब फर्स्ट इंप्रेशन जो है वो पैसा ही है तो हमें यह पता करना है कि वो पैसो के लिए इस बिजनस को करेगा और साथ में हमें ये पता करना है कि अगर वो थोड़ा सा अपने आपको economical sound समझता है अच्छा समझता है तो हो सकता है वो name और fame के लिए इस business को करें कुछ लोग जिनके बच्चे हैं family हैं कुछ लोग इसे security के लिए करना चाहेंगे और कुछ लोग जिनके जीवन में विल्कुल time ही नहीं है तो वो इस business को time को करना चाहेंगे तो आप उसकी comfort zone को जानी है वो क्या चाहता है जीवन में अगर वो बहुत ज़्यादा बीजी है तो आप अपनी time से बात चलो कर सकते हैं कि हम इस business में time ही पैदा कर सकते हैं अगर उसकी business जीवन secure नहीं है वो नोकरी तो करता है लेकिन particular उसकी skill की वज़े से वो पीसा कमा रहा है तो वो अपनी life को secure करना चाहता है अपने बच्चों को अपनी बीबी को secure करना चाहता है परीवार इंट्रोडेक्शन करें उससे फेमिलियर हो जाए और उसकी जरूरत है उसको हम समझे और क्यों डारेक्ट सेलिंग वो करें उसके पीसे रीजन जाने और उस पर हाइलेटेट करते हुए आपको बात करने हैं तीसरे फेज में आपको मार्कटिंग प्लान शो करना है मैंने यहा पर जब मार्कटिंग प्लान शो करेंगे जो केलकुलेशन सो करेंगे उस केलकुलेशन के अंदर कभी भी आप बदलाव न करें यह डूपली के बलो होता है नहीं तो हर बार आप अलग लग तरह का एक्जामपल ले लेंगे तो आपको समझाने में टाइम भी लिखेगा और इसलिए आप यह ध्यान रखें कि वह अगला अदमी आपसे कनेक्ट है कि नहीं वह लगातार आपकी बात को ग्रंड कर रहा कि नहीं कर रहा है उसके लिए बार बार आप हर दो से तीन मीट में आप उसे एक प्रस्ण पूछ सकते हैं जैसे एक्जामपल में आपको देता हू तो आप बता दें कि रोल्टी आपको आता है उसके बाद आपकी बिजनिस और आपका जीवन सिक्यर होता है टेकनिकल ब्रोरण poisonous आपको आता है तो जया प्लान खतम हो जाता है तब तक यह मल्टी लवल मार्केटिंग को समझ चुका होता है कि मल्टी में में टाइम मनी सीक् लेगा कि मुझे इस बिजनस को करना है कि नहीं करना वो चोथी बात है कि हम M L M company में कि जो प्लान बताया रहा है वही business करें क्योंकि अभी multi-level marketing की बात आप ने की अभी आप ही पैसा कमा सकता है जीवन में पैसा कमाने का तरीका है समय खर्च करो पैसा कमाओ लेकिन multi-level marketing में आप समय खर्च नहीं करते समय का निवेश करते हैं जैसे मैं एक गंटा किसी को इसके द्वारा दिया गया समय उसकी टीम के द्वारा दिया गया समय का जो इसाब किताम में वापस लूँगा इस तरह मेरे पास time multiple हो जाएगा अगर आठ गंटे में 1000 कमाता हूं तो 16 गंटे में 2000 कमाओंगा चुईस गंटे में 3000 कमाओंगा जब मैं एक एक करके अपनी टीम को बढ़ाता जाओंगा लोग टाइम देने के लिए तैयार हो जाएगा तो मेरा टाइम भी बढ़ जाएगा मुकेश अम्मानी हो जाए इतने भी बड़े बिजनसमेन हो वो सिर्फ काम्याब तब हुए हैं जब उन्होंने लोगों के समय को अपनी सक्सेस के लिए लगाया जैसे मुकेश अम्मानी जी अगर एक पेट्रॉल पॉम खोलते तो खुद ही वहाँ पर बेढ़ते लेकिन उन्होंने एक प्रोजेक्ट मनाया और उन्होंने कहा कि भई मेरे पास ये प्रोजेक्ट है अगर तुम्हारे पास इतना पैसा इतनी जमीन है तो मेरे पास आओ और जो पेट्रॉल पॉम पर प्रोफिट हो उसका 90% तुम रख लेना 10% मुझे देना अब उन्होंने 9500 मानलो एक्जांबल पेट्रॉल पॉम खोल दिये तो 9500 पेट्रॉल पॉम से 10% का टाइम सब जगे से आएगा अगर हर पेट्रॉल पॉम से उसके पास 2 गंटे आते हैं तो आपको आशिर होगा कि 9500 इंटू 2 यानि 19000 गंटे वो एक दिन में कमा लेता है तो उसकी इंकम भी उसी सबसे मल्टिपल हो जाती है क्योंकि 8 गंटे में अगर 1000 है तो 19000 गंटे में कितना पैसा होगा तो यहाँ पर मल्टि लेवल मार्केटिंग क्यों करनी है और आभी की कमपनी क्यों करनी है क्योंकि हम समय इंवेस्ट कर रहे हैं समय दुनिया का सबसे महत्पून चीज है पैसा अगर हमें नुकसान भी हो गया तो पैसा तो हम फिर कमा सकते हैं लेकिन अगर किसी कमपनी में हमने तीन साल डाल दिये और वो कमपनी ही नहीं रही तो हमारे तीन साल को आपस लाने का कोई तरीका नहीं है मेरे भाई हूं इसलिए किसी भी कमपनी को जॉइन करते व corona का प्रोफाइल आपको देख लेना ज़रूरी है तो multi-load marketing में आप इकी company क्यों करें उसमें सबसे पहले company की profile लें company की profile में आप बताएं कि ये company कितनी पुरानी है कितने सालों का इसका अनुबाव है कितना इसका infrastructure है कितने इसके पास depot है कितना pick up center है कितनी इसकी factor नहीं है पहले point पे आप ये लेंगे दूसरे product में दूसरे point में आप ले सकते हैं आपके products product जो है उसमें 3 point लेने पड़ते है सबसे पहले product की quality क्या है product की rate क्या है और प्ड़क की range क्या है तो आपको वहाँ पर rate का compression भी करना है quality के बारे में भी demo आप कर सकते है पड़क के quality, demo और rate के बारे में बताएं तीसरी बात में आपको ये लेना है कि इस company में जो multi-lore marketing होती है उसके अंदर किस category पे company काम करती है तो दुनिया की सारी company particular category पे काम करती है कोई FMCJ पे काम करता है, कोई household पे काम करता है कोई cosmetic पे काम करता है, कोई nutrition पे काम करता है कोई कपड़ों पे काम करता है, कोई household बर्दनों पर काम करता है कोई stationary पे काम करता है, कोई software पे काम करता है तो आपको देख, बताना है कि आपकी company क्यों करनी क्योंकि आपकी company कितनी सारी category पे एकसाबता काम करती है दुनिया की maximum company जो होती है वो particular किसी category पर काम करती है कोई upper category के लोगों से साथ काम करती है कोई lower category पर deal करती है कोई middle category पर deal करती है तो आपको यह बताना है कि मेरी जो company है वो A to Z घरीब से लगा का अमीर तक सभी को deal करती है इस चीज़ को आपको पढ़ना है उसके बाद आपको बताना है कि आपकी company में exclusiveness क्या है तो आपके exclusive product क्या है जो दुनिया की किसी company के पास नहीं है जो आपको व्यापार को बढ़ा देंगे उसके बाद आपको यह बात करनी है कि आपको जब company में product मिलते हैं जब सारी category के हैं तो बहुत सारी category ऐसी होती है जो हर व्यक्ति को मजबूरी से खरीदनी पड़ती है और जो लोग मजबूरी से खरीदते हैं उस पर कभी बीवी मिलता नहीं जैसे सक्कर आप खरीदेंगे तो बहुत कम margin होता है नमक खरीदेंगे तो ब आपको ज़्यादा मेनद नहीं करनी लोग बाग यूज करेंगे और आपके पास income आईगी और सबसे लास्ट वाला product जो चोथे नमर पॉइंट का है वो है आपको बताना है हमारी company का education system education system में आपको बताना है कि क्या meeting होती है क्या seminar होती है क्या DTW होता है क्या leadership development program होते है क्या celebration function होते है और आपको last में उसे जो नजदीक में जो function होने वाला है उसके लिए उसको invite करना है जी हाँ invite करना है और जब वो सारी चीच क्लियर करें और जब वो कुछ सोच रहा हो तब आप उसे नीड़ने लेने में मदद करें और उसे बोलें कि देखिए सर इसमें आपका कुछ लग नहीं सकता नीड़ने आप ले लेकिन जब तक आप नीड़ने लेंगे तब तक हम कुछ काम कर चुके होंगे क्योंकि meeting में हम जाएंगे उससे पहले हमारा काम हो चुका होग और उसके साथ खड़े रहें और आप एक एक चीज प्रोसेजर जब उसे बताएंगे तो यह पहली बार में डुप्लिक्शन हो जाएगी दूसरी बार जब उसे किसी को जोइन कराना होगा तो बार बार आपको आपके पास नहीं आएगा आपको परिशान नहीं करेगा तो बार एक बार यंप उसे नहीं करें तो आप बसे करवाने के लिए ले जाना है पिक अपस एंटर पर चैंटन्र पर जब आप पर्चचीस करवाने के लिए लसाएं तो आप विलकुल भी यह नहीं कहें कि इतने का ही प्रण CRD लेना पड़ता है य Psalm psychology है। यह यहां है आब उ इन पढ़को को लेंगे कम्पनी के उम साथे पढ़को को लेंगे और पहले ही दिन उसके गर पर डिस्प्ले वॉल जिसे हम गर पर खोली गई धुकान, खोटे हैं मेरी कई, मैंने कई बार, पिछले चार सलों से मैं परचलित बात कर रहा हूं कि सब लोग अपने गर में डिस्प्ले वॉल लगाएं अपनी दुकान को लें और आज करोना की वज़े से हम सब लोग गरों में बेटे हैं थोड़ा सोचे दोस्तों सब लोगों ने गर यह मेरी बात मानी होती तो आज कितनी दुका का सेंपल सारा वो ले जाए आप उसे रेस्टिक्ट मत कीजिए जब भी आप यह सोचोगे कि मेरा काम तो हो गया इसने इतने की पर्चेजिंग कर ली तो फिर वहां गलत है वहां डूपलिकेशन के लिए गलत है अगर वह सारे पड़क लेकर इस बीजिस को जोइन करेगा त चाहिए किन किन चीजों पर हाइलेटर करना चाहिए लेकिन आने वाले समय में मैं एक वीडियो फिर बनाने जा रहा हूं जिसमें मैं प्लान शो करके बताऊंगा कि किसी व्यक्ति के सामने प्लान कैसे सो किया जाता है तब तक के लिए अलविदा लेकिन हम इस समय को हम यू मार्केटिंग में इसी का नतिजा है कि 12 सरकार 2016 में डारेक सेलिंग पर गाइड लाइन लेकर आई उसे पहले डारेक शेलिंग के बारे में कोई भी आदवी बहुत धन्यवाद आपका कि आपने मुझे सुना हम फिर आपके बीज में नया वीडियो लेकर आएंगे बहुत बहुत धन्यवाद थैंक्स पर वाचिंग ड्रॉप लाइक लीव ए कॉमेंट और डॉंट फरगेट तो सब्सक्राइब और चैनल